नमस्कार मेरे प्यारे किसान सात्यों आपका हार्दिक स्वागत है आपके मन पत्सेंदा फेवरेट यूट्यूब चैनल साधवाद की इस्टी में जहां हम आलू से रिलेटिव हर अपडेट आपको समय से पहले ही बता देते हैं और रोजाना बताते हैं मंडीवाब तो आपस यह की निवेदन है अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे पास महीं बैल आइकन है उसे ओल पर सेलेक्ट कर लिजे और अपने मित्रों दोस्तों के साथ वाटसेप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्वेटर और अब चर्चा करेंगे आज कहां कहां बारिस हो रही है तो सबसे पहले नजट डाल लेते हैं मंडी भाव पे तो सबसे पहले अगर बात करें तो हम यह यश्वन्दपुरा बंगलूर मंडी की बात कर लेते हैं तो मद्ध प्रदेश का आलू यहां किसान भाईओ 25 रुप इंदर से सालो नुट्ट at gaan यहां नोट कर ले न यह 45 क्लो की तॉल है रच्छन में जितनगी आलू अलू की तॉल ही तंवेसेथ कॉलर का अलू 1200 रुपे से लेकर 1450 रुपे पृति पैकेट गुजरात का अलू 700 रुपे से लेकर 900 रुपे पृति पैकेट इंदर का अलू 670 रुपे से लेकर 900 रुपे पृति पैकेट आगरा का अलू 7500 रुपे से लेकर 1000 रुपे तक आज सौधे हुए हैं हैदराबाद के आलू की बात करें तो 800 रुपे से 800 रुपे कायो डोड मंडी चेनने की कोयम बेड मंडी चेनने की बात कर लेते हैं तो उत्तर परदेश का आलू यहां 15 रुपे किलो से लेकर 18 रुपे किलो तक बिक रहा है इंदर कालू 16 रुपे कलो तक विक रहा है बात कर लेते हैं आपके महभूब नगर मंडी की तो लोकल कालू 6500 से लेकर 700 रुपे बंपर आलू यहां 400 रुपे से लेकर 500 रुपे तक विक रहा है अगर बात कर लेते हैं पूना मंडी की तो पूना मंडी में इंदर कालू 8 गुजरात का अलू 700 रुपे से लेकर 900 रुपे प्रती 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 प्र हैदरबाद मंडी की बात कर लेते हैं तो 377 आए। आजादपूर मंडी की तो आजादपूर मंडी नई दिल्ली में यहाँ पर सूर्य आलू जो है काफीड अच्छा बिकरा है साड़े 500 से लेका 500 रुपे पृती पेकिट संबल का चिप्सो न विख रहा है आपका 400 रुपे पृती पेकिट और आगर बात करें आगरा आस सास ने हाथ रस cỏ साड़े 500 रुपे पृती पेकिट विख रहा है नॉर्मल क्वालिटी के आलू साड़े 300 से 400 रुपे प्रती पैकट के आए 3797 में आज 100 रुपे से लेकर 1500 रुपे का करंट आ है जो आलू 3797 रुपे विक्राता आज वो 400 रुपे प्रती पैकट के विक्रा है आप बात कर लेते हैं आपके सिंदूरी आलू की तो सिंदूरी आलू और लाल आलू जो डेली के आज़ात पुरमंडी में पहुचा है और ये गाड़ी आज जो हैं डेली के आज़ात पुरमंडी में कुल मिलाके 60 गाड़ी पूरी कल की बेलेंस को लगा के कल की 33 बेलेंस थी और 30 बेलेंस याज पुरानी गाड़ी यानि कि 60 गाड़ीयों की आवग आज नई दिली आजादपुर मंडी में हुई है ऐसे मैं यहांपर पुराने आलू की डिमांड बढ़ी है क्योंकि पंजाब के जादतार इलाकों में भारी बरसात होने की वज़े से खुदाई पर फिलाल ब्रेक लग गया चाहें वो जलंदर हो पट्याला हो आपका फ्रोजपुर्ट सिटी हो कोई भी नवा सहर हो या अपका हर्याना का अंबाला पीपली अजियां को पर आलू जो ख बात कर लेते हैं आपग के ऐहमदाबाद मंडी की थो जयापुर के मंडि के बाध आता हैं आज यापूर की मंदी में बाड़्य गारी के आवक है आप इसे आप समझ सकते हैं मुंबई की बात कर लेते हैं तो मुंबई में उत्तर परदेश का एहलार मद्ध़ परदेश का 23 रुपे कलो से लेकर 26 रुपे कलो MP का ही जियोती 12 रुपे किलो से लेकर 14 रुपे किलो पोकराज 10 रुपे किलो से लेकर 12 रुपे किलो पंजब 8 रुपे किलो से लेकर 10 रुपे किलो 37 सतानवय ने यहां 2 रुपे की उचाला आई है 9 रुपे किलो से लेकर 11 रुपे किलो कालिम्पॉंग में стенफ पिर चंफचर इंजाइं कलियानि मैं 604 परे पिर्धिप अस्टरल म hedgeехरे पिर्थि पजुपयर्थी किब बंगर-पे सब्सक्राइब प्रति पैकट, बलूर घाट में 625, मैदनी पूर इस्ट में 635, मैदनी पूर वेस्ट मैं 700 रुपे प्रति पैकट, हावड़ा में 695 रुपे पैकट, उलवेरिया में 642, Прոऻ्डापुर में 650, अंग्रे जी बघार में 675, हावड़ो अमज। गाजवाल में 635, वीर वुवी में 600 रुपे प्रती पैकट, गाजवाल में 600, पुरलिया में 600, सिली उडी में 600 रुपे प्रती पैकट, द्रुगापर में 600 रुपे प्रती पैकट, डैमंड हर्वन 695 और चंप टांगा में 630 रुपे प्रती पैकट, यहां पर बॉंड के साथ में दाम लगे बिका है आलू अब बॉंड कार्ट दीज़े तो वही 4.500-500 के रेट किसानों को मिल रहे हैं बात कर लेते हैं आपके उडिसा मंडी की तो उडिसा में बारगर में 1450 रुपे पृति पैकेट टूसरा में 950 रुपे पैकेट बुईर माराजपुर में 1150 रुपे प्रति पैकेट और बॉला अंगिर में 1250 रुपे प्रति पैकेट आलू गरेट यह थे किसान मेरे साथ में देश बर की तमाम मंडियों के हाल अगर आपके कोई भी मंडी चुटी हो जो भी आप चाहते हैं कि हमारे यहां की मंडी दिखाए तो अपने अपना कमेंट वक्स मे अपने जिले का नाम अपने छेतर का नाम जरू लिखे बेजाएं इससे क्या है कि हमें आसानी होगी कि आपके छेतर में कौंजी मंडी है जो आपके पास में चल रही है तो ऐसे ही यह थे मेरे साथ में आप लोग के लिए वो और आगर मैं आपको बता दू यहां पर फिलाल जो है एक और western disturbance संकेत मिल गए हैं और western disturbance यहां पर यह जो western disturbance है उसकी त्रिवता है वो निन्याने 8% मापी गई है यानि कि त्रिवता वाला western disturbance है जो पांस से छे जनवरी 2022 को आएगा भारत में और इसका जो प्रभाव रहेगा वो क्या रहा है जनवरी 2022 तक रहेगा ऐसे में 7-8 दिन तक यहाँ पर मूसलाधार या गरच चमक के साथ में ओला वरश्टी हो सकती है और जिन इलाकों में बारिस नहीं हुई है वहाँ पर यह बारि जैसे आपको काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है मैं यह नहीं कहरा बारिस ज्यादा हो या कम हो लेकिन वेस्टन डिस्ट्रुएंस आ रहा है और वो 99.8% की त्रिवता वाला है आप खुद देख लिजे उससे आपके ओला विरस्टी यानि की 99.8 होता है वो अती मक्य साथ वो बरसात वाला नहीं होता है उसका प्रभाव यह है कि कहीं कहीं बरसात जो जहां पर moderate level की बरसात है वह वहां पर तेज बरसात हो जाएगी तो इससे आप लोगों को सचेत रहना है और मेरा निवेदन यही है कि आप इससे पहले-पहले अपनी फसलों में पहला दूसरा इसपरे जो कर रहे है यहाँ पहला तो होग चुका है दूसरा इसपरे कर रहे है उसका भी मैंने link description में डाल दिया है कैसे आप अपनी फसल को बचाए रखने के लिए कौन कौन सी दवाह हैं समय समय पर प्रयोग कर सकते क्यों कि विबिन कंपनियां जो हैं गाउं मे काफी नुकसान हो सकता है तो ऐसे जो बहरुपी है जो गाउं का अंडोल हैं आपको फंगी साइट से बताने का प्रयार वो बता रहे हैं और आपको बता रहे हैं किसे प्लांट ग्रोथ होगा इससे बता रहे हैं आपको ट्यूब का विकास होगा दस दिन मैं बीस दिन मैं गा यह बाड़ा होता है ऐसे ही वो लिकल के सामने आगे ऐसे लोगों से दवाई ना खरीद है जो भी आपको दवाई या कीट नाश्ता की या कोछ भी फंगिसाइड है या रूट रोट जैसे समस्या जडगलन जैसे समस्या जड़ की काली पढ़ना पत्तों का पीला पढ़ना पत आपका सारा कुछ पढ़ा है और फिर भी अगर आपको यह लगता है कि हमें प्रैक्टिकली देखना है तो प्रैक्टिकली मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यह दे दिया है और आप देख लिजेगा और आपको लास्ट में वीडियो में यह इस चलता हुआ मिल जाएगा आपको मैं उसमें वीडियो बिल्कुल प्रोवाइट दरवार हूँ आप उसमें देखिएगा क्योंकि मैंने तीन बार वीडियो डाल दिया है आप उसे देखिए और उसका बरपूर फायदा उठाईए और समय पे दवाईयों का प्रियोग करें और कम जितनी कम मात्र में कर यह सारे जो भी वो होते हैं दवाईयों उनको प्रियोग कर से लेकिन पहले अपने पेड़ों को स्वस्त कीजिए आलू को रोग गरस्त जो है उसे बिल्कुल खेतम कीजिए रोग को तो किसन भाईयों यह थे मेरे साथ में पूरी जानकारी लेकिन आने वाले वेस्टन डिस और नवेदन यही रहेगा कि आप पानी लगा रहे हैं तो चार तारीक के बाद में पानी ना लगाएं अपनी फसल में पंद्रह तारीक तक पंद्रह तारीक तक अपना जो है दस दिन ऐसा गयप रखें कि जिसमें आप पानी ना लगाएं अन्यता ज्यादा अतिवरस्टी या ओल अवरेश्टी या बहरी बरसात हो गई तो आपको फसल में पानी बढ़ जागे जिससे आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है तो निवेदन यही है कि आप चार तारीक के बाद में पानी ना लगाएं पहले वेस्टर डिश्टर फेंस को देखें उसके बाद ही पानी लगाएं पंदरह तारीक पंदरह जनवरी 2022 के बाद में तो नमस्कार करसान साहती आपका दिन शोब हो